नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर एक बार फिर से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। मैं फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर। जी हाँ, जिसमें आपको लिखना है एक write an article for a newspaper, एक न्यूज़पेपर के लिए एक article on itsworthsavingtheearth। ये ऑलरेडी आपका क्वेश्चन uh, 2023 में पूछा जा चुका है, तो इस टाइप का हो सकता है कि आपको लिखने के लिए क्वेश्चन आ जाए। तो किस तरीके से आपको लिखना है चलिए देख लेते हैं। uh, सबसे पहले इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि you are, यहाँ पे कुछ भी नाम दे दिया रहेगा, सोनिया निगम आया था जो क्वेश्चन वो मैंने लिखा है यहाँ पे। While watching a news channel covering a rally of Greenpeace activist, write an article for a newspaper on itsworthsavingtheearth। मतलब सेव अर्थ को सेव करना वर्थ है, इस पे एक आपको आर्टिकल लिखना है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा जिसका आंसर हम मतलब किस तरीके से इसको लिखेंगे, uh, यहाँ पे आंसर करके लिख देना है आपको। और जो हेडिंग जिस पे लिखना है आर्टिकल हम वो हेडिंग डालेंगे, itsworthsavingtheearth। हो सकता है ये क्वेश्चन रिपीट भी कर दे, तो बहुत ध्यान केयरफुली आप देखिएगा ध्यान से। चलिए मैं बहुत इजी वे में समझा देती हूँ ताकि आप एग्जाम में इजीली लिख सकें। अब वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अगर आपकी इससे हेल्प होती है तो दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप लोग को कोई और डाउट है तो आप क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में uh, मतलब डाल दीजिएगा, मैं uh, देख लूँगी और मैं ट्राई करूँगी कि आपका कोई भी सवाल हो एग्जाम से पहले उसको सॉल्व करने की कोशिश आपके साथ कर सकूँ। Earth is the only planet which can sustain life on it. मतलब अर्थ एक ऐसा प्लेनेट है, सिर्फ सिर्फ एक ऐसा, ओनली एक ऐसा प्लेनेट है जहाँ जो जहाँ पे लाइफ जो है वो सस्टेन करती है, मतलब सर्वाइव करती है, लाइफ पाई जाती है। The resources of the earth like air, water, sunshine and vegetation make life possible on it. मतलब जो रिसोर्स हैं अर्थ के ऊपर, जैसे यह हवा, पानी, सनशाइन मतलब सूरज की रोशनी, वेजिटेशन, मेक, ये सारी चीज़ें मिलके क्या करती हैं, लाइफ पॉसिबल करती हैं ऑन it, मतलब कहाँ, अर्थ पर। We can not imagine our lives without this resources. हम इमेजिन भी नहीं कर सकते अपनी लाइफ को विदाउट this resources, बिना इन रिसोर्सेज के। The need of an hour is we need to save our resources to saveearth. हमारे आ, मतलब अर्थ को सेव करने का सीधा सीधा मतलब ये हो जाता है कि हमें रिसोर्सेज को सेव करना पड़ेगा, क्योंकि विदाउट रिसोर्स यहाँ पे लाइफ जो है वो पॉसिबल ही नहीं है। The resources the resources earth provides us are limited. जो रिसोर्सेज अर्थ हमें प्रोवाइड करता है वो बहुत लिमिटेड है, मतलब ऐसा नहीं कि अंधाधुंध उसको कितना भी खर्च करते जाओ और वो कभी खत्म ही नहीं होगा, ऐसा नहीं है, एक लिमिटेड है, इसलिए हमें उन, उनका क्या करना है, उनको सेव करना बहुत जरूरी है। These are the blessings which we do not count. ये एक ब्लेसिंग है, एक वरदान है, एक आशीर्वाद है हमारे लिए जिसे हम गिन नहीं सकते। We have no value of this resources as we are getting them free of cost. इसलिए क्या, क्या होता है ना कि कोई भी चीज़ अगर फ्री में मिल जाती है ना तो उसकी वैल्यू नहीं रहती है। वही हाल हो चुका है कि इन रिसोर्सेज की हम, हम वैल्यू इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट मिली है। And in abundance human has become Selfish. Human क्या हो रहा है, सेल्फिश होते जा रहे हैं दिन पे दिन। And is, and use is utilising the earth's resources at rapid rate. Rapid rate मतलब बहुत जल्दी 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 जल्दी, बहुत, uh, मतलब तेजी से uh, हम क्या कर रहे हैं, रिसोर्सेज जो है अर्थ के उसका यूज़ कर रहे हैं बहुत तेजी से। We need to protect them, हमें उन्हें प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है। In order to protect our lives, अपनी लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए। Not only this, uh, uh, not only this, all the resources are, uh, now polluted. Uh, और इसके अलावा क्या हो चुके हैं, मतलब सारे रिसोर्सेज होते हैं वो पॉल्यूटेड हो चुके हैं due to human activity. Human activity की वजह से सारे जो रिसोर्सेज है वो पॉल्यूटेड हो चुके हैं। We need to save the earth, हमें ज़रूरत है अर्थ को सेव करने की एट ऑल कॉस्ट, हर कीमत पे। All the other issues are secondary, जो बाकी जो इशूज़ है वो सेकेंडरी है। And saving the earth be the saving the earth be the main concern. हमारा मेन कंसर्न क्या है, अर्थ को सेव करना। If you do not change our self, अगर हम अपने आप को चेंज नहीं करेंगे, we will lose the chance of seeing our future generation. हमारी फ्यूचर जनरेशन को देखने का जो चांस है वो हम लूज कर देंगे। फ्लोरिश आई मस्ट से, इसलिए मैं कह सकती हूँ कि it itsworthsavingtheearth. हम अर्थ को सेव करना बहुत ही मतलब वर्थ है। तो इस तरीके से वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और all the best for exam.